जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में असली परिवर्तन लाना चाहती है, अशोल परिवर्तन। भैया, देश में इन लोगों ने जिस तरह का परिवर्तन किया है, अगर उसी तरह का परिवर्तन ये लोग पश्चिम बंगाल में लाना चाहते हैं तो मां दुर्गा बंगाल को बचाए। उसकी हम चर्चा करेंगे थोड़ी देर बाद। मगर कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिगेड ग्राउंड में मौजूद थे, उन्होंने एक जोरदार रैली को संबोधित किया। यही नहीं, कल ममता दी ने भी एक रोड शो किया, यानी कि कल सियासत का सुपर संडे था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में कुछ बातें कही और मैं उनके बयान को आपके सामने रखना चाहता हूं और उसका पोस्टमार्टम करना चाहता हूं। हम्म, सॉरी, पोस्टमार्टम नहीं, व्याख्या करना चाहता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता को शामिल करके, क्योंकि देखिए एक बहुत ही बेहतरीन वक्ता हैं प्रधानमंत्री, बहुत ही बेहतरीन स्पीकर हैं, तो वक्त उन्होंने जनता को शामिल करके नारे दिए, भ्रष्टाचार और नहीं और नहीं, अन्याय और नहीं और नहीं, सिंडिकेट और नहीं और नहीं। ये बयान के हर हिस्से को मैं आपको सुनाना चाहता हूं और फिर मैं उसकी चर्चा करूंगा। सबसे पहले देखते हैं कि भ्रष्टाचार में प्रधानमंत्री ने क्या कहा।
भ्रष्टाचार, दो बार बोलना है, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार,
जी हां प्रधानमंत्री, कायदे से तो आपको दो बार नहीं एक बार भी नहीं बोलना चाहिए भ्रष्टाचार और नहीं, क्योंकि इन चेहरों पर गौर कीजिए, शुभेंदु अधिकारी, मुकुल रॉय, जी हां, ये दोनों नारदा स्टिंग ऑपरेशन में पकड़े गए थे कथित तौर पर पैसे लेते हुए। हम्म, अब ये दोनों आपकी पार्टी में शामिल है मोदी जी। मुझे बताइए ना, जब आप कहते हैं कि भ्रष्टाचार और नौए और नौए, तो ये तो आपके सामने एक जीती जागती मिसाल है। तो यहीं पर आपके इस नारे की, जिसे कहते हैं, हवा निकल गई। अब दूसरे नारे की बात करते हैं, बेरोजगारी और नौए और नौए। देखिए
बेरोजगारी, बेरोजगारी,
प्रधानमंत्री, पिछले 50 सालों में इस खबर पर जाइए, देश में बेरोजगारी को लेके बद से बदतर हालत है। आपकी सरकार उसकी बात तक नहीं करती है। ट्विटर में रिकॉर्ड स्तर पर दोस्तों मोदी जॉब 2 का ट्रेंड चला था। लाखों लोगों ने, मिलियंस ने इस पर अपनी राय दी थी। बेरोजगार में त्राहिमाम मचा हुआ है दोस्तों बेरोजगारी को लेकर, और आप अब पश्चिम बंगाल की बेरोजगारी दूर करने की बात कर रहे हैं। हम्म, बात हजम नहीं। आगे चलते हैं, तोलाबाजी और सिंडिकेट और नौए और नौए। सुनिए
तोलाबाजी, तोलाबाजी, सिंडिकेट, सिंडिकेट,
मोदी जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, वो कौन से तीन उद्योगपति थे जिनके खिलाफ किसान जो है आंदोलन कर रहे हैं? वो कौन से दो उद्योगपति हैं जिनके बारे में राहुल गांधी ने नारा दिया था हम दो हमारे दो, और उन्होंने तो किसी का नाम नहीं लिया था, मगर आपके संसदीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने बेचारे अंबानी जी को जबरदस्ती खींच लिया कि अंबानी जी के बारे में ऐसा बयान ना दें। हम्म? तो जब आप सिंडिकेट की बात करते हैं तो आपके जो विरोधी हैं वो तो इन उद्योगपतियों पर उंगली उठाते हैं ना कि हम दो हमारे दो चल रहा है। यही नहीं, आप देखिए मोदी सरकार में पिछले सात सालों में अंबानी जी कहां से कहां पहुंच गए, अडानी जी कहां से कहां पहुंच गए। मैं उन पर उंगली नहीं उठा रहा हूं, मगर जो आप सिंडिकेट का आरोप लगा रहे हैं वो कुछ जरा हजम नहीं हुआ। आगे देखते हैं दोस्तों, उन्होंने क्या कहा। प्रधानमंत्री ने कहा हिंसा और नौए और नहीं। सुनिए
हिंसा, हिंसा,
मोदी जी, एक बात बताइए, गौ सेवा के नाम पर, गौ रक्षा के नाम पर पिछले सात साल में कितनी मॉब लिंचिंग्स हुई हैं बताइए। ये भूल जाइए, महेश शर्मा और जयंत सिन्हा आपके दो सांसद, जयंत सिन्हा ने उन लोगों पर हार पहनाया था जो मॉब लिंचिंग में गुनहगार थे, आरोपी भी नहीं, गुनहगार थे। दादरी में जब अखलाक को मौत के घाट उतार दिया जाता है और उनमें से एक आरोपी की मृत्यु हो जाती है और जब उसके शव को तिरंगे से लपेटकर उसका अंतिम संस्कार किया जाता है तो महेश शर्मा और आपकी पार्टी के कई नेता जाकर उन्हें अंतिम विदाई देते हैं, उनके सामने हाथ जोड़कर जो है उन्हें अंतिम विदाई देते हैं। तो जब आप हिंसा और नए और नए की बात कर रहे हैं तो यह हजम नहीं हो रही। और इन चेहरों पर गौर कीजिए, कपिल मिश्रा, प्रवेश साहिब सिंह, अनुराग ठाकुर, आपके जूनियर फाइनेंस मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर, और ये नारे क्या लगा रहे थे? देश के गद्दारों को गोली मारो। प्रवेश साहिब सिंह कह रहे थे कि ये शाहीन बाग वाले आपके घरों में घुसकर आपकी बेटियों का बलात्कार करेंगे। ऐसे कौन कहता है भाई? और ये बेहोश वाहियात मिश्रा खुलेआम पुलिस की मौजूदगी में कह रहा है कि आज तो पुलिस है, मैं जा रहा हूं, कल को तुम भी हमें नहीं रोक पाओगे। तो आपकी पार्टी में हिंसा की संस्कृति को बढ़ावा देने वाले बाकायदा नेता मौजूद हैं। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि फिर ये नेता आपकी पार्टी में हैं तो फिर आप पश्चिम बंगाल को क्या आश्वासन दे रहे हैं? आगे आप कहते हैं तुष्टिकरण और नए और नए। सुनिए,
तुष्टिकरण, अन्याय, अन्याय,
तो मुझे बताइए ना, पिछले कुछ सालों में बजरंग दल, हिंदू महासेना, ये जो तमाम संस्थाएं सामने उभर कर आ रही हैं, मैं नहीं भूला हूं, वो हिंदुत्ववादी नेता थी, वो महात्मा गांधी की तस्वीर पर गोली चला रही थी। गोडसे का महामंडन हो रहा है जो कि इस आजाद भारत का पहला आतंकवादी था।
जिसने हमारे गांधी को जो है, जिनके चलते उनकी शहादत हुई थी। तो जब आप कहते हैं तुष्टिकरण और नहीं, तो किन लोगों का तुष्टिकरण आपके समाज, आपके वक्त हो रहा है? और अंत में आपने कहा अन्याय और नौय और नौय। क्या मुझे आपको बतलाने की जरूरत है कि हाथरस में रातों रात गुड़िया जिसके साथ दुष्कर्म हत्या हुई थी, रातों रात उसका शव जला दिया गया, उसके मां-बाप वहां मौजूद नहीं थे। फिर योगी सरकार के मंत्री नौकरशाह झूठ बोल रहे थे, अदालत ने उन्हें लताड़ लगाई, सीबीआई ने उन्हें एक्सपोज कर दिया। भीमा कोरेगांव में आप जिस तरह से वरवर राव, सुधा भारद्वाज, गौतम नवलखा सबको आपने जेल में डाल दिया। वरवर राव रिलीज हो गए हैं। सुधा भारद्वाज जिन्होंने अपनी अमेरिकी नागरिकता को त्याग कर भारत में सेवा के लिए वो आई और अब भी वो जेल में हैं। इन बुजुर्गों के साथ आपने क्या किया बताइए ना। दिशा रवि, 22 साल की एक छात्रा को आपने जेल में डाल दिया, कोई सबूत नहीं है। उसका गुनाह सिर्फ इतना था कि उसने ग्रेटा थनबर्ग से बात की थी, जो कि एक जलवायु परिवर्तन एक्टिविस्ट हैं, और उसको आपने खालिस्तानी बता दिया और आप कह रहे हैं अन्याय और नहीं और नहीं। ये बातें मेरे को बिल्कुल भी हजम नहीं होती हैं। और फिर आपका नारा है, क्या नारा है आपका? असल परिवर्तन करेंगे हम। तीन चीजों पर गौर कीजिएगा, मीडिया, न्यायपालिका और एजेंसीज। मीडिया, गोदी मीडिया किस तरह से बन गया है इसके बारे में मैंने कई बार आपके सामने अपनी राय रखी है दोस्तों। आज मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। यह वीडियो है एबीपी न्यूज का, यानी कि आनंद बाजार पत्रिका। वो आनंद बाजार पत्रिका जिससे निकलता है टेलीग्राफ न्यूज़पेपर, जिसके पहले पन्ने से मोदी सरकार हिल जाती है, इतना तंज होता है। और मैं जबरदस्त फैन हूं टेलीग्राफ का दोस्तों, मैं जबरदस्त फैन हूं अवीक सरकार का। मैं संस्था में था 5 साल तक, मगर अब आप देखिए इस वीडियो में किस तरह से एक पत्रकार अपना माइक जो है कैलाश विजयवर्गीय को पकड़ा देता है और उसे पत्रकारिता कहते हैं। असल परिवर्तन आपने किया है मोदी जी, यह है मीडिया में असल परिवर्तन। देखिए
यहाँ पर मैं एबीपी न्यूज की तरफ से बोल रहा हूँ। आप देख सकते हैं पूरे पंडाल के अंदर ये देश के सबसे बड़े मैदानों में गिना जाता है, जहाँ जब भी राजनीतिक हलचल होती है वो परिवर्तन के लिए होती है। और मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर जिस तरीके से जनसैलाब आया है वह अपने आप में एक रिकॉर्ड है। और जो उत्साह है, आप जो उत्साह देख रहे हैं यहाँ पर, ये उत्साह बड़ा जबरदस्त है।
अब न्यायपालिका की बात कर।